सभी विषयों पर ठीक तरह से निवेश करें, कैसे करें, यू टी आई के executive vice president Swati Kulkarni ने इस दौरान अहम जानकारियां दी हैं, हम आपको दिखा रहे हैं।
आज ऐसे निवेशकों की अब कोई कमी नहीं है जो इक्विटी म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट को एक लॉन्ग टर्म वेल्थ जनरेट करने का साधन मानते हैं। इसका जीता जागता उदाहरण भारत का पहला equity fund U T I master share unit scheme है, जिसने वेल्थ क्रिएशन की अपनी तैंतीस साल की यात्रा पूरी की है। जिस निवेशक ने नाइनटीन एटी सिक्स में दस लाख रुपए का निवेश किया था और उसके प्राप्त सभी लाभांश को पुनर्निवेशित किया था, आज उसका निवेश ग्यारह करोड़ रुपए से अधिक हो गया है। हम मानते हैं कि दीर्घावधि में वेल्थ क्रिएशन की यात्रा में बेहतर रिटर्न देने वाली कंपनियों को चुनना जितना महत्वपूर्ण है, उतना ही महत्वपूर्ण है धन को नष्ट करने वाले कंपनियों से निवेश न करना। इसीलिए हमारी निवेश प्रक्रिया कैश फ्लो जनरेशन और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड पर केंद्रित है। यू टी आई मास्टर शेयर के मामले में देखा जाए तो यह एक लार्ज कैप इक्विटी फंड है। हमारा ध्यान उन कंपनियों को खरीदना है जो कि अपने संबंधित क्षेत्रों में अग्रणी है। ऐसे कंपनियों के पास कस्टमर्स को कॉस्ट प्रेशर पास करने की और प्रॉफिटेबिलिटी बरकरार रखने की क्षमता होती है, या फिर इनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन काफ़ी कम रहती है, जिसके कारण cash flow generation and return on capital employed बेहतर रहते हैं। हम उचित मूल्य सिद्धांत पर यानी कि ग्रोथ एट रीजनेबल प्राइस पे निवेश करते हैं। चक्रवृद्धि के सरल सिद्धांत वित्तीय भविष्य को सुरक्षित करने के तरीकों को समझने में मदद करते हैं। बीस वर्षों के लिए निवेश की गई एक्स राशि पंद्रह वर्षों के लिए निवेश किए गई सेम एक्स राशि के तुलना में अधिक धन वृद्धि करेगी और बीस वर्षों के लिए निवेश किए गए पाँच हज़ार का एस I P बीस वर्षों के लिए निवेश किया गया चार हज़ार के एस I P से अधिक धन वृद्धि करेगा। एम एफ रिटर्न का संकेत नहीं दे सकता है, लेकिन अपनी वित्तीय ज़रूरतों पर विचार करने के बाद जल्दी और नियमित रूप से निवेश करना निवेशकों के लिए उचित रहेगा। निवेशक इक्विटी म्यूचुअल फंड में निवेश करने के लिए कोर और सैटेलाइट अप्रोच का पालन करना पसंद कर सकते हैं, जिसमें लार्ज कैप और मल्टी कैप फंड्स में पचास से साठ फीसदी इक्विटी एलोकेशन कर सकते हैं, मिड कैप फंड्स में बीस फीसदी और सेक्टर और थीमेटिक एक्सपोजर को दस या पंद्रह फीसदी तक सीमित कर सकते हैं।